हिंदुस्तानी स्टेज की रवायत में हबीब तनवीर का रंग बंच अपनी एक अलहदा शान और पहचान रखता है उन्होंने ड्रामे की रवायत को एकैडमिक्स के जंजाल से बाहर निकाला और उसे एक खरी जीती जागती जमीनी सते पर लाख़डा किया अर्दु में वो सबसे ज्यादा मशूर अपनी नाटक आगरा बाजार के वास्ते से हुए लेकिन उनका सबसे बड़ा कारनामा यही है कि उन्होंने ब्रेखत की तरह आम इनसानी जिन्दगी को बजाए खुद ड्रामे की शाक्ल दी हिंदुस्तानी ड्रामे की लोक रवायत को लोक नाच और लोक गीतों समेत हबीब तन्वीर के ड्रामों में एक नई जिन्दगी मिली उन्होंने ड्रामे की जिस रवायत को तरक्वी दी उसे हम दुनिया की सबसे अनोखी रवायत भी कह सकते हैं उनके ड्रामों में जिन्दगी इस तरह सांस लेती है कि सच्चाई और अदाकारी का भेद मिट जाता है हभीब तन्वीर की 36 गड़ी नाटक मंडली ने हिंदुस्तान के मुखतलिफ विलाकों के साथ-साथ मगरबी दुनिया को भी अपनी तरफ मतवज़ो किया हभीब तन्वीर के अनपढ़, खुरदुरे और बजाहिर गेर तरबियत याफ़ता अदाकारों ने अपने रोल से एक दुनिया को हैरान कर दिया उनके लिए सारी धरती एक स्टेज थी और उसका हर बासी एक कलाकार कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनके उट जाने से चारों तरफ सन्नाटा फैल जाता है या सन्नाटे का एसास गहरा हो जाता है हभीब तन्वीर ऐसे ही लोगों में थे वो ठेटर की दुनिया का सबसे रोशन सितारा अपने जमाने का कह जा सकते है इसके इलावा यू भी उन्होंने पूरी जिन्दगी में सियासी एदबार से, समाजी एदबार से, तहजीबी एदबार से कला और कहना चाहिए रंगमंच के एदबार से जैसी भरपूर जिन्दगी गुजारी उसकी कोई मिसाल हमें दूसरी दिखाई नहीं देती अब से दो बरस पहले तब को हमारे साथ थे उनका जाना ऐसा लगता है, मुझे ख्याल आता है कभी कभी की एक शेर कहा था मजीदमजद ने, जो हम इधर से गुजरते हैं कौन देखता है, जो हम इधर से न गुजरेंगे, कौन देखेगा यानी आना जाना तो लगा रहता है जिन्दगी में, लेकिन कुछ लोगों का जाना वागई ऐसा लगता है कि दुनिया वैसी नहीं रही जैसे उनके सामने थी, हम उस शखक्स को याद करने के लिए, हबीब तन्वीर को याद करने के लिए जो हिंदोस्तान में थीटर की एक नई रवायत का बानी था, जो अपने आप में एक बहुत अच्छा अदाकार था और जिसने कहना चाहिए कि हिंदोस्तान में रंगमंच के तसवर को एक बिलकुल नई जहत थी उसने ऐसे एक्टरों से काम लिया जो हर्फशनास भी नहीं थे, एक लफ़ लिक पड़ नहीं सकते थे और उन लोगों को लेकर उसने योरप के सहर की और उन मुलकों में गया जहां बहुत महजब लोगों ने खड़े होकर के तालियां बजाके उनका खेर मक्दम किया तो ये एक अजीब औ गरीब जिन्दगी थी, हबीब तन्वीर के बारे में बातचीत करने के लिए इस अफ़ हमारे साथ हैं अनीस हाजमी साहब, जो फुद एक बहुत अच्छे अदाकार है, बहुत अच्छे आक्टर, और बहुत अच्छे कहरा चाहीए के ड्रामिय के पारक इन दों अर्दू एकैडमी, दिली के सेकर्रिय हैं दूसरे हमारे साथ हैं हमारे दोस्त और अर्दू के बहुत ही नामवर मुदीर, अदीब, दानिश्वर, प्रोफसर असलम परवेश सहाब जे नियू, जवाल लानधरी उनस्टी में कभी बढ़ाते थे, वहां से सुबख दोश होने के बाद, अब एक अर्दू का बहुत ही कहना चाहिए कि कावल ले इतराम जरीदा इडिट करते हैं, अर्दू अदब के नाम से, तो हम अपनी गुफ्तू को असलम भाई आप ही से श चुन्नूमिया का है, इसलिए कि मैं बच्पन में 47 से पहले की बात कर रहा हूं, कि बच्चों में प्रोगा करता था रेडियो पर, और उसको चुन्नूमिया जो है, वह कंड़िट किया करते थे, और बाद में मुझे बहुत अर्से बात पता लगा, कि ये चुन्नूमिया द इन सालों की, तो वहां से चुन्नूमिया जो थे वो हमारे साथ थे, उसके बाद आगी चलकर जब जमाना गुजरा, हम भी कुछ बड़े हुए, यूनिवस्टी बगरा में पढ़े पढ़ा है, तो एक दफ़ा हभीब तन्वीर साब बहुत अर्से बाद हिंदूस्तान कि यह हमारे पुराने चुन्नूमिया है, जो अब हभीब तन्वीर साब हो गए है, तो यह तो मेरा उन से पहला तारूफ है, अब उसके बाद उन्होंने पढ़ाओ डाला था एक जमाने में, जेनियू के पढ़ाओस में, बेर सराय में, और अजीब था साब, कि वह पूरा जो उनका टूप था, वो सब साथ रहते थे, सब साथ खाते पकाते थे, और गाते बजाते थे, और वो चाये जिसको पकड़के उसके अलावा भी आगरा बजार वाले अपने शो के अंदर लाके फिट कर लिया करते थे, मुझसे भी उन्होंने का कि तुम भी आओ, और करना भी थे, ड्रामकार भी थे, अदाकार भी थे, फिर गालिब सदी के जमाने में जो उनके प्ले था और उन्होंने उसमें खुद एक्टिंग भी थी गालिब की, तो मेरे बाद वाला, हाँ, तो ये सब हैं और उसके बाद अब अब यह अनीस मिया जो हैं ये तो खैर उनने न सालों में, बहुत चीजें छपी, यानी योरप के बहुत से रहने वालों ने भी हबीब तन्वीर को याद किया, उनकी एक, यानी कहना चाहिए, बेटी जो फ्रांस में थी, उसने भी एक मदमून लिखा, और हबीब तन्वीर के बारे में लेकिन जो सबसे छी तहरी में मु ने, मैंने हबीब तन्वीर की जबान से एक बार एक नजम सुनी, सब क्या अन्दास था उनके पढ़ने का, और ये नजम ऐसी जो मैं आप सब को सुनाना चाहता हूँ, राम नाथ ने जीवन पाया, साठ साल या एक साठ साल, राम नाथ ने जीवन में कपड़े पहने कुल शे-शे-सो गस, पगड़ी पांच, जूत- पंद्रा, राम नाथ ने अपने जीवन में सौमन चावल खाया, फाके की ये अनगनत, शराब पी दो सौ बोतल, पूजा की दो हजार बार, राम नाथ ने एपने जीवन में धरती ना पी, कुल जमला पैस्ट हजार मील, सो या सोया पंद्रा साल प्यार किरातें उसे मिली दो ड्वाइए हजार उसके जीवन में आईीं बीबी के सिवा कुल पांच ओरतें एक के साथ पचास के अमर में प्यार किया नो साल सतर फिट कटवाए बाल सतरा फिट नाखुन रुपिया का माया दस हजार या ग्यारा कुछ पैसे का कर्स बस ये गिंती रामनाथ का जीवन है इसमें नहीं शामिल चिता की लकड़ी तेल कफन तिरही का भोजन रामनाथ बहुत हस्मुक था उसने पाया एक संतुष सुखी जीवन चोरी कभी न की कभी कभार अलबता कह देता था बीबी से जूट गाली दी दो तीन मह हीने में एकाद एक चीटी भी नहीं मारी बच्चे छोड़े साथ भूल चुके हैं गाउं के सब लोग अब उसकी हर बात रामनाथ अच्छा और ये नजब हवीब तन्वीर साब पढ़ते थे तो उनकी आवाज में जो गुनगुनाहट थी और जिस तरीके से लहक करके वो काई इंट्रिव्यूज भी थे और चूंकि सेहमस भी मेरा तालोग था हभीब साथ उसमें जूले तो मैंने एक रंग उनका वो भी देखा है अध्या में डिमोनेशन के बाद जो प्रोटेस्ट मार्च हुई थी दोहजार इंटिलेक्ट्टरस का पूरा एक जद था वहां त अधुस्तान के अंदर थेटर में बीवी करन्त और हभी तन्वीर के लावा कोई और नाम नहीं सुचता है या दोनों में से कौन बड़ा था या आज तक कोई फैसला नहीं कर पाया है दोनों ही थे और खास्तार से जो फोक ट्रेडिशन हमारी हैं ट्राइबल्स जो ट्रेड तक उनको इतने अजीज थे इतने कंसर्स इतना ग्रेट आर्टिस इतना बड़ा आज इंसान एक इन्वरा एवार्ड जिसको मिला हो दुनिया का सबसे बड़ा थेटर का वार्ड चरंदास चोर अचा हभीब साब में चुकि बहुत अचा असलम साब ने बच्चों की साब कर रहे थे ये तीन दिन पहले पहुँचे बंबई से अचा मेरी मदद करो तो मेरे यार हो और वो कुछ ऐसा पॉलिश किया कि जब जामिया में लोगों ने इसको देखा जिसमें जागिर साब थे ये मुजीब साब थे और काफी कुस्या जादी थी थी तो हैरान देग जो पॉलिश किया ये सारा कमाल इनका है बई हबीब साब का मामला ये था कि बंबई भी जब वो पहुंचे हैं उसकी रूधार इन्होंने जुर्फकार बुखारी ने अपनी आबीती में लिखी है और ऐसा दिल्चस्प वाकिया है ये लिखा है उन्होंने कि एक दिन वो पाथ से गुजर रहे थे किसी तो एक गठर बना हुआ एक शक्स तिरपाल ओड़े हुए पड़ा हुआ था उस से ये टकरा गए उसने जब अपनी आँखें खोली चौक करके तो मालू हुआ एक नौजवान है अच्छी शकल सूरत का इन्होंने देखा तो उसका जिसम बख है ये सब हुआ और ये उनके साथ रहने लगे कुछ उस जमाने में ये घजले हाफिज की गाया करते थे तरन्नम में बहुत उंदा तो उन्होंने जिक्र किया है फैज अहमत फैज ने और जुल्फकार बुखारी ने एक के घर पर कभी पत्रस बुखारी ने जब हबीब के तोर पर आये थे उर्दू ड्रामे की पूरी रवायत में ऐसे लोग जो अपनी शख्सियत की बिना पर कहानी बन गए असलम भाई ये बताईए मेरे खाल में एक तो आगा हचर काश्मीरी की जो एक रवायत है पूरी इसके अलावा आप देखें कि हबीब साहब ने लेकि असलम बात ये है अगर थेटर से कड़ी होते तो ये ना होता थेटर हमारे थेटर नाप की कोई चीज उस तरह से थी ने ड्रामा लिखने की रिवायत थी ड्रामा लिखो ड्रामा की किताबे चापो तो ड्रामा तो लिखने की चीज़ नहीं ड्रामा तो करने की चीज़ नही इतने लोग उर्दू बेक्डाउंड के जो थेटर में आए, मैं नाम नहीं लुआ किसी का, अगर वो आए और थेटर को उन्होंने बहुत कुछ दिया, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हबीब तन्वीर वाहिद थे जो थेटर में आए, उर्दू बेक्डाउंड के, बीवी और बेटी को साथ लेकर आए, हर शो में बीवी और बेटी मौझद होती थी, दूसरा नाम आपके इंदुस्तान में नहीं मिलागी, हाँ ये सही भी, मौनिका और मैंने देखा उसके साथ नगीन, हर शो में, मतलब पूरा बेक्डेज मौनिकाजी समालती थी, और स्टेज के पर बेटी उनकी होती, नगीन, और जिस वक्त निकाह नगीन का हो रहा था, मैं मुझे बुलाया था, मैं गया था, तो मैं देख के हरान रहा है, कि हवीज साथ में ये कौन सा रूप धारा है, सादिकान से 99 नाम अल्ला के लिकवाए थे, और वो सिर्फ डेकरोशन था, शादी म का, उसमें मौलवी का किरदार सबसे आपने देखा होगा, सबसे स्ट्रॉंग किरदार मौलवी के था, तब मैंने का हवीज साथ इसमें तो आपने जादू की एक जिन्दगी इसको दे दी, ये किरदार तो मू बोलता है, कहलें कोई नहीं है, मैंने अपने बाप को जो पर हावी होने दिया और फिर उस ड्रामे के अंदर ये, मतलब कहां से इंफूलस हो के मैंने लिखा है, तो ये उनका कमाल था, गालिब किया आप ने जिक्र किया है, उनके ड्रामा मेरे बाद, उसमें जो पूरी गालिब के खुटूत के हवाले से, जो उनके अक्स किया है, क केरे बाद प्ले एक शो हुआ है 69 में गालिब सेंटरी पर उसके बाद आज तक ने हुआ क्योंकि हभीब साफ जोश में लिखना शुरू किया तो सालज 6 गंडे का लिग गए हभीब साफ का कारणामा यह है कि उन्होंने अदाकारी उन्हों से करवाई जो जिन्दगी इस तरह गुजारते थे कि आज लोग देखें तो समझेंगे कि यह तो अदाकार कभी बनी नहीं सकते हैं ऐसे लोग जो अनपढ़ हैं गवार हैं छोटे-छोटे काम करने वाले जहार खंड के और रायपूर के आसपास के जंगलों में रहने वाले जिनकी अब उनमें एक फिल्मी अदाकार भी बन गया पीप्ली लाइव में जो आया एक मरकजी किरदार के तौर पर उस अदाकार बन करके आया उन्होंने ऐसी अदाकार आएं वो ले आए कि जिनके यहां जो इस क्रॉल संगीत नाटक अकैडमी का उस पर दसखत नहीं कर सक था तो वो ड्रामा जो था वो उनका एक जिन्दगी का भीवियर था वो यह इस बाते कॉंशन थे नहीं कि वो एक्टिंग कर रहे हैं यहां जी रहे हैं जाके स्टेज पर यूसी तरह जीना शुरू कर दिया तो इसलिए में रहा हैं उनको उतनी ज्यादा मुशक्कत नहीं क कर आए कि आपने वो विलेश टाउन में या यह के स्टेज पर हो उसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं था मैंने तो यह देखा तामाशा के यह जो आपका थेटर है यहां पर मंडी हाउस में मिट्टी की गाड़ी हो रहा था लाइट शेली गई हाउस फुल था सब कोई शस वहां से उट्टा हो कैंडी लेकर ला गया पैनल्स के अंदर लोग कैंडी ले खड़े हो गए और कैंडी लाइट में वो प्ले चलता रहा और कोई उट्टा और प्ले चलता रहा जादू कर तो थे मैंने तो देखिए उनके जो ड्रामे देखे हभीब साब को अधाकारी करत लेते थे वो अपने साथियों से मुक्तलिफ कभी नजर नहीं आए थी आपकी नजर में ये बताईए कि उनके जो ब्रेख्तियन थीटर की रवायत जिससे उनको बहुत दिल्चसपी थी उसको हिंदुस्तान में आम करने में क्या रोल रहा है उनका सबसे बड़ा सबसे एहम रोल जो है इपिक थेटर का वो हभीव साबी है हभी साथ तो राडा में पढ़ने कहा थे इंग्लेंड में रॉयलिक एडमेटिक आर्ट्स में वहां से खल्दी से भाग गया क्या कि वहां जो अंग्रेजी पढ़ने थोड़ा है मैं तो ड्रमा पढ़ने हैं बाराल बगावत की पहली सहुरुनाय कि वहां सेear और जर्मनी आये और बर्ल इने सम्ब्लेर में घुमते रहे हैँ ब्रेक्स से मुलाकात नहीं होई ब्रेक्स के तीन प्लेज़ देखे अब होगी अब होगी और ब्रेक्स त इससी दरमियान में जो खोगए लेकिन उससे त гр lagi मतासिर हूए कि इतने ज़वाजी मतली तो वो चीज यहां लेकर आए हबीब साब कांडूपशन एक और बहुत बड़ा है कि उन्हों ने यहां एक्टर मेडिया कहलाता है कि डिरेक्टर जो है आदमी को कहता है कुरसी बना यह मेज बना तो कुरसी बनो मुझे कुछ निचाहिए हबीब साहब आपने आक्टर को पुरी लिबर्टी दी क्या कर सकते हो तुम्हारी आवाज में झा आज़ में जो कर सकते हो करके कि ये है, इसको बोलो, इस ख्याल को कैसे बोलोगे, तुम्हारे पास कौन से लवज है, उस लवज में बोलो, ये कभी होता है थेटरा में, हमने तो नहीं देखा, ये हभीब साब में ही था, हभीब साब की एक और चीज थी, जिसका कांटुबिशन हम को मानना चाहिए, आज क बहुत गहरा असर था, सारे के सारे लोग आप देखे, बल रास आहनी तक और ये जाहरे की ये सब कहना चाहिए कि उर्दू से मतासिर ये लोग चले आ रहे थे, उसके बाद हभीब साब जामिया आये, और जामिया में मेरे जमाने में भी एक बार हभीब साब एटीज में आ बनाया, तो ये जो पूरा डवलप्मेंट हुआ है, आप ने शाहरे की मुक्तलिफ जमानों में देखा, हभीब सार से बाद में मुलाकाते हैं, आपकी कैसी रहें, बाद में तो बहुत हमारी कम ही रही रही इं, मुलाकाते हैं, सच्छ बहुत तफसीली कभी नहीं नहीं, द साहब से ऐसी दोस्तियां ही मैंने कम देखी मसूद अलग साहब ने अस्ती साल की उम्र में अपने आपको हबीब साहब के लिए वफ कर दिया था सुबा से शाम तक मैं देखता था मेज पर जूके हुए ये हबीब साहब के मसूदें दुरूस करते रहते थे उन पर किताबें तर्टीब और ये किताब इसके अलावा दो और किताबें फिर हबीब साहब की आत्म का था आप बीती उनकी उसको अरेंज कर रहे थे एक काफी टेबल बुक जो हमारे और मसूद भाई के दोस्ट हिंदुस्तान के मशूर मसवित परमजीस सिंग जो छफ़वाना चाहते हैं और गालबन तैयारी हो गई है उसकी वो तैयार कराई हो ने और ये सारा काम तो मसूद अलग साब ने उनका बहुत कहना चाहिए कि हबीब तन्वीर साब के सारी चीजें जी अब जब ये चीजें सामने आई तो ये भी ख्यार आता है कि हबीब तन्वीर का कमिट्मेंट कितना गहरा जिंदगी से था मैंने वो दोर में उनका देखा जब भारत भवन से जोड़ गए थे एक बार जाना हुआ था मुझे वहां बोपाल तो हबीब साब के घर भी देखने का इत्वाक हुआ वहां पर तो जाहर है कि हबीब साब ने पूरी जिंदगी एक ऐसे अदीब के तोर पर गुजारी जो सिर्फ अदीब नहीं होता और जो समझता है कि अदब से हमारे तकाजे जो होते हैं वो सिर्फ अदबी या फनी नहीं होते जिसले में उनकी तहरीरों को आगे बढ़ाने की सिलसे उस रवायत को आगे बढ़ाने कुछ कर रहे हैं क्या ने काफी हो रहा है देखिए हबीब तन्वीर के बारे में आज भी कहा जाता है कि अगर आपको दो साल का कोर्स करना है लखनों में भारतेंद्यों केडमी में या हभी साब के और रूट रहता है साब मुझे याद आ रहा है कि जब इनको 75 साल पूरे हो गया मतपर्देश सरकार ने इनको सबसे बड़े साथ दिन का एक आउनर किया था कि साथ दिन तक हभी फिल्में चलेंगी नाटक चलेंगे इसे मियाल होगा और हिंदुस्तान की हर मिस्ता मजूद थे और जब इनको आवार्ड देने के बार आई ही तो हुआ किसी स्यासी आदमी के हाथ नहीं होगा किसी थेटर के आदमी को बीवी कारंट साब को बलाए गया नेशन स्कूल आर्मा के डिरेक्टर और दोनों एक दूसरे दोनों वह जब यह आवार्ड देने और मेरे खाशे कितनी दे तक तालियां बजी है क्कौन बड़ा कि कोई बड़ा नहीं है फन बड़ा है तो हबीब साहब का मामला ये हैं कि हबीब साहब की पूरी शख्सित भी हमारे हमसे तक आजा इस बात का उनको बिल्कुल परवा नहीं थी किसी बात की नको किस तरह पहँचाना जाए किस तरह उनके काम का इत्राफ की। होता है मैं जी बता ही है कि आगा हशर काश्मीरी उसके बाद एक दम हईव तन्वीर इस बीच में क्या इतना बड़ा कोई और माइल स्टोन है अब इस बीच में देखिए इम्तियाज अली ताज का आनारकली बहुत मशूर हुआ हकीम हमाशुजा के ड्रामे बहुत मशूर हुए जिसमे बहरा लिए चले फिर उसके बाद हमारे यहां जाहरी कि फिल्म और टेलिविजन के आने के बाद रेडियाई ड्रामा और फिल्म का लिखा जाना नहीं है किया जाना है तो यह जाहरी कि एक बहुत अच्छी चीज़ और ड्रामे करने और लिखने के लिए आदमी में गयर मामूली कहना चाहिए कि एक तरह की मारूजियत और एक तरह की संगीनी चाहिए महाशा नसकरी ने एक जमला लिखा है कि ड्रामा उसी जबान में अच्छा लिखा जाता है जिसमें लिखने वाला जिन्दगी की बुल अजबी, जिन्दगी के दुखों को उस तरह से देख सके जैसे कुट्टी की लड़ाई हो रही हो लोग देख, यानि गोया की मतलब ये कि आदमी कहना चाहिए कि एक बहुत रजीब और ये पर का नकशा खेंचा है, एक नजमें, एक नजम उनकी अमरूत का पेड़ है, लेकि नजीब पाते है कि जब घजल कहते हैं तो बड़े रवायती अंदास की, मुझे वो कभी अपने अशार सुनाते थे, तो मैं उनकी शायरी का बहुत कायल नहीं था, नजमें मुझे अच्छी अपनी इंफिरादियत उन्होंने आज नहीं आने दी, और बहरहाल हमारे जमाने में बहुत से अच्छी लिखने वाले हभीब साहब कॉन्डम्प्रिरीज में, उनके महासरीन में, लेकिन उनमें कोई हभीब नहीं है. उसकी वजह थी लग साहब कि आप जो मगाबला मौजना हम करते हैं आगाशा काश्मेरी से अभीब तन्वीर तक के दर्वियान में, तो कोई खराब ही नहीं हो सकता, वजह यह थे कि हभीब साहब ड्रामा निकार नहीं थे, सिफ अधायत कार नहीं थे, मतलब कौन सा ऐसी सि इंफ है ड्रामे की, वो जो पकड़ नहीं कास्ट्यूम पर, सेट डिजाइन पर, लाइट डिजाइन पर, वो जो जो जिस तरह से बात करते थे, उनके आज आज अनदी में पढ़ा जाता है, कि सेट कैसे डिजाइन किये उन्होंने, आगरा बाजार में, दो मंजला सेट बा है, यह जो उन्होंने कर दिया था ठारा फिट के एरिये में, यह एटिंबरा में लोग पढ़ाया करते हैं, कि हभीव साब के सेट डिजाइनिंग देखिया आप, और जहां उन्होंने को सेट नहीं चाहिए, चरंदाज चोर पूरी दुनिया में गुमा, बेगर सेट के, सिर जिस्म, जिस्म जो है, वो एक्टर का, वो सुप्रीम पावर होता है, जब वो परफॉर्म कर रहा होता है, वो उन्होंने साबित कर दिया उससे, वही 75 साल के उमर में मैंने हभीव साब को एक्टिंग करते हुए देखा, दूबले पतले, खासे कमजोर रखते थे, लेकिन ज खुसत देने की इतनी गुंजाइशे हैं, कि जाहरे कि कोई दूसरा फसीला हमें नहीं दिखाए देता है, बहुत बहुत बिल्टरस बाते हैं, हभीव साब के उनके किस्ते बहुत से याद आ रहे हैं, लेकिन इस बहुत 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 आप लोगों का शुक्रिया, अनीज स असलना भी बहुत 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 शुक्रिया झाल झाल